पिछले तीन दिनों से बीजेपी संसद्य अदल की बैठक चल रही है जुसमें पीएम मोदी देश भर से जीत कराए बीजेपी संसदों को आचरण और काम करने के तरीके की गुर और बारी क्या सिखा रहे हैं लेकिन इस बैठक के पहले दिन सभी संसदों और पार्टी के नेताओं और कारेकरताओं को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने सक्थ लहजे में कुछ बाते कही जो पार्टी और पार्टी के संसदों और कारेकरताओं को असहज कर गया यहाँ पर पीम की बात का जिक्र करें उससे पहले हम उस घटना का जिक्र कर दें जिससे पीम काफी नाराज दिखे और सक्त लहजे का इस्तमाल किया हुआ यू की संसदी अदल की बैठक से पहले इंदोर के बीजेपी विधायक आकाश विजेवर्गिया ने जरजर मकान गिराने पहुँचे नगरनिगम के अधिकारियों को बैट से खूब पीटा जिसको लेकर देश भर में बीजेपी समेत आकाश और आकाश के पिता कैलाश विजेवर्गिया की खूब आलोचना हुई तुर्रा ये कि मीडिया से बात करते हुए कैलाश ने गुस्से में ओकात में रहने की सलहा दी थी जो आग में घी डालने के काम आया और इसको लेकर बीजेपी के मंत्री से लेकर कारिकरता और संगठन के लोग जवाब देने में असहज महसूस करने लगे और कोई भी इस घटना पर बोलने से किनारा कर लिया लेकिन इस घटना ने एक बार फिर बीजेपी और प्रधानमंत्री मोदी की छवी को काफी नुकसान पहुचा दिया इसी बाद से नाराज प्रधानमंत्री मोदी ने संसदीय दल की बैठक के पहले दिन ही सबसे पहले कारेकरताओं और सांसदों को संदेश दिया कि कानून से कोई बढ़ा नहीं और पार्टी में सभी को सही तरीके से काम करना होगा जो गलत काम करेगा पार्टी उसे बाहर का रास्ता दिखा देगी चाहे वो किसी भी शक्तिशाली पद पर बैठे किसी का बेटा हो यही नहीं प्रधान मंत्री ने इस गलत कारे का समर्थन करने वालों को भी आड़े हाथो लिया और कहा कि पार्टी बड़ी है नेता नहीं समर्थन करने वालों पर भी सक्त कारवाई होनी चाहिए इतना कहना था कि बैट मार विधायक बेटे और पिता क्यालाश विजवर्ग्य के होश ठिकाने पर आ गया अब क्यालाश क्या रहे है कि पिम मोदी मेरे लिए पिता तुल्य और आकाश के लिए पिता मह की तरह है उनकी डाट आकाश के राजनीतिक जीवन के लिए महत्वपूर्ण है और इससे अब सुधार होगा प्रधानमंत्री मोदी हमारे परिवार के मुख्या है मेरे लिए पिता तुल्य और आकाश के लिए पिता महसमान है अगर पिये मोदी ने डाट भी दिया तो उसमें कोई बुराई नहीं है परिवार के मुख्या कोई अधिकार होता है कि वो गलती करने पर तोके उसमें सुधार के लिए कहें उनकी डाट से भी सुधार ही होगा अब देखना दिल्चस्प होगा कि प्रधानमंत्री मोदी की डाट का कितना असर होता है ये तो आने वाले समय में ही पता चलेगा भारत का एक परिपक में लोगतंत्र हो दुनिया का सबसे बड़ा लोगतंत्र हो चुनाव अपने आप में लोगतंत्रिक विश्व के लिए बहुत बड़ी एहमियत रखता है उसके ग्लोबल वैल्यू होती है उस समय अपनी सोच की मर्यादाओं के कारण विचारों में पन्पी हुई विकृती के कारण इतने बड़े जनादेश को हम ये कह दें कि आप तो चुनाव जीत गए लेकिन देश चुनाव हाई गया मैं समझता हूँ कि इस से बड़ा भारत के लोकतंत्र का अपमान नहीं हो सकता इस से बड़ा जनता जनारदन का अपमान नहीं हो सकता ये एक सामाने बाक्य नहीं है एक गंभी रुप से कि देश के लोगों को सोचने के लिए मजबूर करने वानी बात है और जब ये बात कही जाती है कि लोकतंत्र हार गया देश हार गया तो मैं जुरूर पूछन जाओंगा क्या वाइनाड में हिंदुस्तान हार गया क्या क्या राइबरेली में हिंदुस्तान हार गया क्या क्या बहरामपूर में तिर्वननत्पूर में हिंदुस्तान हार गया क्या और अमेठी में के अधिता हार गया क्या ये कौन सा तर्क है याने Congress हारी तो देश हार गया मतलब देश याने Congress Congress हैने देश अहंकार की एक सीमा होती है अहंकार होने ही पीचित सीमा का कहाँ सवाल है जिकने इस विप्रकार का मैं ज़रा जानना क्या हूंगा, सत्रा राज्य, 55 साल तक देश में सरकार चलाने वाला दल, सत्रा राज्यों में एक सीट नहीं जीत पाया, क्या हम आर्थानी से कह देंगे, देश आर गया, मैं समझता हूँ, कि इस प्रकार की भाषा बोल करके, हमने मतदाताओं के विवेक पर ठेश पहुंचाई है, देश के मतदाताओं को हमने कड़गरे में खड़ा करते हैं, हमारी आलोचना मैं समझ सकता हूँ, और लोकतंत्रा में उस्विकार ये भी हैं, इतना ही नहीं आलोच सम्मानित है, लेकिन देश के मतदाताओं का इस प्रकार का अत्मान बहुत पीड़ा देता है, और तब जाकर के, हो सकता है मेरी वानी में कोई आकरुज भरे शब्द भी हो, लेकिन वो मेरे दल के लिए नहीं है, इस देश के परिपक्व लोकतंत्र के लिए हैं, भारत के सम इर्फान निर्माताओं के समझारी की और हमारा, हम इस चुनाव में देखें, 40-45 डिग्री टेंपरिचर और लोग दिन दिन भर कतार में ख़ए, 80-90 साल के विजूर्ग हाथ में लाठी लेकर के वोट करने के लिए जा रहे थे, कई ऐसे चुनाव का जिम्मेवारी सम्मालन करने वाले अधिकारी, दो दिन पहले मा के मुर्ति हुई है, लेकिन चुनकि चुनाव के अधिकारी के लिए जिम्मेवारी है, वो EVM मशीन का दब्तर उठा करके, किसी गाउं में गया है, डूटी कर लेती है, कितने कितने लोगों के तपस्यापों के बाद ये चुनाव हो दिया, हमने यहां तक कह दिया, देश का किसान विकाउ है, दो दो हजार उपया की योजना के कारण किसानों के वोट फरीज लिए गए, मैं मानता हूं इस देश के किसान को ऐसे अपमानित करना नहीं चाहिए, मेरा देश का किसान, हमारा देश का किसान विकाउ नहीं है, हम अमीर के पेट में जाएगा वो कभी नहीं सोचता है उस किसान के लिए हम यह कह दे कि हमारे देश में मैं समझता हूं पंदरा करोड किसान परिवारों को परे अपने अफमानित किया इस प्रकार की भाशा का प्रहुक करके कि दो दो हजार रुपे की स्कीम के कारण वो बिग मैं हरान हूं मिडिया को भी गालिया दी गई मिडिया के कारण चुनाव जीते जाते हैं हम कहां खड़े है मिडिया के कारण चुनाव जीते जाते हैं मिडिया विकाओ है क्या मिडिया को खरीद लेता है क्या और खरीद करके जिरते हैं और जिन राज्यों में क्या तमिल ना क्यों होगा क्या हम उन्थ बातों को करें जिस बातों में कोई क्योंकि यह सदन है सदन में बूली गई बातों का अपना एक महत्तों होता है हम कुछ भी कहते रहते हैं और ठीक है अख़वारों में हेडलाइन मिल जाएक लेकिन भारत का लोक्तर जिसमें दुनिया में उसकी प्रतिष्ठा है हमने गर्म होना चाहिए भारत की चुनाव प्रक्रियां विश्व में भारत की प्रतिष्ठा को बढ़ाने का एक बहुत बड़ा अवसर होती है और इस अवसर को हमने खोना नहीं चाहिए है जब इलेक्शन कमिशन से जुड़े हुए लोग मुझे मिले थे तब मैंने उनसे कहा था जो निवरतमान होते थे वो जब मिलनायत उनको कहता था मैंने कहा हमारी है कि ऐसी बड़ी अमानत है ये तुनाव प्रक्रिया और व्यवस्ता है वीश्व के सामने जानी चाहिए आप कलपना कर सकते हैं कितनी विशावता और व्यापकता दस लाग पोलिंग स्टेशन कितना बड़ा रूप यापकता हम इस बात को दुनिया के सामने रखे कितना गर्व हो सकता है दुनिया को भी अस्टेशन होगा मैं समझता हूँ कि हम अपने नीजी राजनीतिक कारणों से हम इस पकार से कहें इस चुनाओं में एक बहुत बड़ी बाप नजर आई है हमारी बेहन बेटियों ने जो कमाल किये हमारे देश में चुनाओं पहले से होते हैं महिलाओं को मत्दान पहले से मिला हुआ है लेकिन हमने देखा है हमेशा पुरूष और स्त्री के मत्दान में करीब करीब नौ दस प्रतिशत का मार्जिन रहता था पुरूष का मत्दान करीब करीब नौ प्रतिशत ज्यादा रहता था पहली बार ये करीब करीब जीरो हो गया है यह अपने आप में भारत के लोग कंत इस चुनाव में भारतिय जनता पार्टि और NDA के लोग जीत करका है इतना नहीं है इस चुनाव के एक विशेस्ता है नौर्थ हो साउथ हो इस्थ हो बेस्थ हो सभी कौने में बहुमत के साथ बीजेप और NDA जीत करका है ऐसा नहीं कि एक कौने में है सब दूर उसको हमें जो लोग हार गए हैं जिनके सपने चूर चूर हो चुके हैं जिनके हंकार को छोट पहुंची हैं वो देश के मददाताओं का अभिवादन नहीं कर पाते होंगे लेकिन मैं सर जुका करके भारत के कोटी कोटी मददाताओं का अभिवादन करताओं अभिननन करताओं का धन बात करता हूं और भारत के लोगतंतिक प्रक्रिया को निभाने वाली उस विवस्ता सुष के साथ जुड़े हुई है छोटे मोटे सब अपसर सिकूरिटी के लोग इलेक्शन कमिशन यह सब अभिनंदन के अधिकारी हैं मैं उनका अभिनंदन करना जाए